कबीर पढ़ना दूर कर अति पढ़ना संसार पीरन उपजे जीव की क्यों पावे निर्धार सक्दुरु कबीर कहते हैं कि यह भाई कि बहुत पढ़ना लिखना बंद करो संसार के लोगों को पढ़ने लिखने दे तो यहां था है पढ़ने लिखने के लिए मना नहीं कर रहे हैं लेकिन खाली पढ़ते लिखते गए और पढ़ने लिखने के साथ साथ संयम, साधना, बैराग, सेवा, भक्ति पर ध्यान नहीं दिये तो पढ़ना लिखना काम नहीं करेगा इसकुली पढ़ाई में तो लोग आजकल ज्ञान के वृद्धी पर ध्यान नहीं दे रहे हैं डिग्री पर ध्यान है, डिग्री हमें मिलनी चाहिए बस पढ़ना लिखना काम का है लेकिन पढ़ते लिखते गए सही बोध नहीं हुआ, भ्रांती नहीं गई, आत्म ज्ञान नहीं हुआ, तब पढ़ना लिखना के इसकाम का स्वामित अंकर अचारिय ने दिवेक चुड़ामनी में कहा है यदि अनेक सात्रों को पढ़ने के बाद भी रट लेने के बाद भी आत्म ज्ञान नहीं हुआ, तो सात्रों का पढ़ना निरर्थक हो गया और यदि आत्म ज्ञान हो गया है, निर्भ्रांत आत्म ज्ञान हो गया तब बहुत सात्रध्यन की आफसक्ता नहीं रह गई यहां तो आप काते हैं, यह संसार के लोगों को जो तमाम डिगरी पीछे घुमते हैं, उनको पढ़ने दो तुम बहुत पढ़ने लिखने के चक्कर में न पढ़ो पीरन उपजेज जीव की जब तक मनुष्य के हिरदय में कल्यान साधना के लिए पीड़ा उत्पन नहीं होती है, ब्याकुलता नहीं उत्पन होती दुसरों के लिए दया का भाव नहीं आता है, तब तक जो निराधार पद है, निरालम, असंगिस्थिती, उसके प्राप्ति नहीं हो सकती है नहीं कागद नहीं लेखनी, नहीं अक्षर है सोवे, बाचे ही पुस्तक छोड़िके पंडित कहिए सोवे यह कल्यान की दश्षा, शुरुपी सिती, शुरुप का बोध, यह कागज और लिखने में आने वाला है नहीं लिखते रहें, पढ़ते रहें, उतने शुरुप बोध हो जाएगा, ऐसा थोड़े है, उस उपर की शीज है नहीं अक्षर है तो शुरुप आपको ते वह निरक्षर है अक्षर के जाल से उपर, शब्दा तीत दसा है, शुरुप भाव बाचे पुस्तक छोड़िके, जो बाहरी पुस्तक को छोड़कर, अपने शुरुप भाव की याद कर रखता है, उसको पढ़ता है शुरुप इसमरन करता है, अपने आपको समझने का प्रयात करता है, वह अफ्लिप पंडित है पोथी पत्रधारी पंडित, शात्रों को पढ़ने में लगे हुए हैं, जीवन भर पढ़ते रह जाते हैं, आत्म बोध नहीं हो पाता, वे शब्दों में ही उल्जे रह जाते हैं लेकिन साहब ने कहा है, मैं तो भी पूछाँ पंडिता, शब्द बड़ा की जीव, पंडित मैं तुम ते पूछता हूं, बताओ, शब्दों को लिखने वाला, शब्दों को बोलने वाला, इस जीव बड़ा है या शब्द बड़े हैं, तुम शब्दों में अटक गए, त वो लिखा है, लिखने वाला बड़ा नहीं है, लिखा हुआ बड़ा नहीं है, लिखने वाला बड़ा है, इसलिए सच्चा पंडित कौं, जो सास्र प्रमान के चक्कर में ना पढ़कर, अपने आपको परखता है, सरुब भा में जिश्थित है, आत्मे चिंतन में डूबा है, वह सच्चा पंडित, धर्ती अंबर ना हता, को पंडित था पास, कौन महूरत था पिया, चांद सूर्य आकास, शाइब कहते हैं, यह बताओ, जब धर्ती और आकास नहीं थे, तब चांद और सूर्य को किस महूरत में आकास में सापित करने वाला, किस महूरत में सापित करना चाहिए, यह बताना वाला पंडित कहां पर था, यह साहर का अभ्यंग है, पंडित लोग कहते हैं, देखो इस महूरत में यह काम करोगे, तो काम सफल होगा, इस मुहुर्त में काम करोगे तो काम तुमारा बिगड़ जाएगा हर चीज में तो पंडित मुहुर्त बताते है सद्गुरु उन लोग तो पुछते है तुम ये कहते हो एक सरब एक समय दुनिया नहीं थी तब परमात्मा ने चांद और सूरद धर्ती आकास को बनाया तो चांद और सूरद धर्ती आकास को किस मुहुर्त में इस्थापित करना चाहिए भगवान को बताने वाला पंडित कहां बैठा हुआ था सब्गुरु तो मानते हैं कि इस दुनिया अनादी अनंत है लेकिन यहां उनका प्रत्न उन लोगों पर है जो पुछते हैं कि ऐसा था तब ऐसा था तब यह नहीं हुआ मुहुर्त की क्या दुर्रत है शुब काम हो सरसमय करने लायक है अशुब काम किसी समय करने लायक नहीं है लेकिन मुहुर्त ना बताये तो पंडितों की रोजुरुटी चले कैसे कबीर ब्राम्हन की कथा सो चोरन को नाओ सब अंधे मिली बैठिया भावे तहां ले जा शाहब करते हैं कि पोथी बाचने वाले जो पंडित हैं खाली रात दिन पोथी बात ना जानते हैं इनकी कथा तो वैसे है कि चोरों के नाओ के समान है चोर चोरी किये या चोरी की नाओ को लिए और चोरी की नाओ पर जो लोग बैठे हुएं सब अंधे हैं कहा ले जाएंगे अंधे लोग नाओ को खे करके ऐशे ही इस पोथी पाचरा बासने वाले पंडित बिवेक हीन सचे ग्यान से रहित अपने सुरताओं को कहा ले जाएंगे सही मंजिल में कैसे पहुचा सकते हैं पोथी पुरान के बल पर महिमा की बाद बता बता करके अंधिस्वास में उल्जा करके रखेंगे फैदा कुछ नहीं होने वाला है कवीर ब्राम्हन बूडिया जनेव केरी जूर लग चौरासी मांग लई सद्गुर सेती तोर केवल जनेव के बल पर अपने को दूसरों से बड़ा मानने वाले ब्राम्हन सदाशार नहीं है नेतिक्ता नहीं है चरित्र नहीं है आत्मग्यान नहीं है तिकिन फिर भी माली हम बड़े क्योंकि हम जनेव पहने हैं शाहब करते हैं कि ऐसे मिठ्या जाति का भी मान करने वाले ब्राम्हन संसार सागर में डूब गए जनेव क्या ख़ए जनेव तो चिन है हुआ लग चावरासी मांग ले सद्गुर से ती तोर सद्गुर से परचेनी सद्गुर से प्रेम तोड़ दिये तोकि पता नहीं ये महात्मा लोग कौन कौन जाती के होते हैं कहां कहां से आये हम बड़ी जाती के इनके सामने कैसे जाकर जुकेंगे कैसे इनकी सेवा करेंगे तो सद्गुर से दूर दूर रह गए अभिमान के कारण इसलिए ये लोग मानो 84 लाख योनी बर्दान में मांग लिये 84 लाख योनियों में भटकने का कर्म कर लिये जन्हों उनका एक वेश उसके धार पर कोई बड़ा माल लिया जन्हों क्या करेगा सद्गुरु द्वारा जब सही ग्यान मिलता है तब भटकाव बंद होता है ब्राह्मन गुरु है जगत का संतन के गुरुनाएं अरूजि परजि के मरी गए चारों वेदों माएं ब्राह्मन कलाने वाले यह जातिका ब्राह्मन ऐसे ब्राह्मनों का जो लक्षन कहा गया है जीते इंद्रिया धर्म परा स्वाध्या निर्टा सुची काम कुधो यसो बश्यत्तम देवा ब्राह्मनम विदू शम दम तप शोचम सांत्र आजव मेवचा ज्ञान विज्ञान आस्तिक्यां प्रम कर्म सभाव ज्यम तो इन सद्गुनों से जो परिपूर्ण हैं उनकी बात नहीं है इसे जो शम हो दम हो आर्जा हो सरलता हो तो फिर संत्गुन आ गया उनकी बात यहां नहीं है केवल जाती के अधार पर ब्राह्मन जो कहलाते हैं उनकी बात तो ऐसे अपने को ब्राह्मन कहलाने वाले लोग संसार का गुरु होने का दावा करें तो करें ब्राह्मन लोग कहते हैं कि ब्राह्मन संसार अभर का गुरु है यह आपको तो होता रहे हो संतन की गुरु नाइं ब्राह्मन संतों का गुरु नहीं हो सकता संतों का जो गुरु होगा वो तो कोई विवेक बायराग्यवान रहनी संपन होगा कहीं पैदा हो किसी जाती में पैदा हो विवेक बायराग्यवान है रहनी संपन है बस काम हो गया संतों का गुरु ब्राह्मन नहीं हो सकता यह ब्राह्मन तो चारों वेदों का पक्ष ले लेकर के हम बेद पाथी हैं बेद पढ़ने के हमाई अधिकार है ऐसा कह कह करके वेदों को पढ़ पढ़ करके उनमें ही उलज उलज करके मर गए कर्मकांड के जाल से उपर उठ नहीं सके ब्रामनों का काम है केबल करमकांड करवाना और लोगों से पूजा लेना अविदों में क्या लिखा है करमकांड करमकांडों में उलज उलज करके दूसरों को उलजा पुलजा करके ब्राम्हन मर गए अर्था अज्यानी के अज्यानी बने रह गए कली का ब्राम्हन मस्खरा ताहिन दीजे दान कुटुम सहित नरके चले साथ लिए ये जमान एक कली का ब्राम्हन मस्खरा हो गया है कली सियातात पर यह है धरम के नाम पर हिंसा हत्या करवाने वाले ब्राम्हन बैदिक कर्मकांड में बहुत हिंता होती थी आज भी देवी मंदिरों में हिंता होती वहां करने वाले कौन है ब्राह्मन है तो धर्म के नाम पर हिंसा गलत काम कराने वाले ब्राह्मन ये तो मध्खराब बन गया है इनको दान मद दो ये तो सम अपने को कुटुम और अपने जजमान के शहीद नरक में ले जाकर के डूब मरेंगे पढ़े पढ़ावे कुछ नहीं ब्राह्मन भक्तिन जान ब्याहे स्राध्य कारने बैठे सूड़ा तान ऐसे ब्राह्मनों में पढ़ने पढ़ाने का प्रत्मार रहा है लोग तो ब्राह्मनों तो यह कहा है पढ़ने पढ़ने का धिकार ब्राह्मन को ही है लेकिन आज कितने ऐसे ब्राह्मन अब आज तो जमाना बदल गया है आज तो सब पढ़ पढ़ा रहे हैं आज से कुछ सो साल पहले कितने ऐसे भी ब्राह्मन थे कि अवर ब्राह्मन घर में पैदा हो गए पढ़ना पढ़ाना कुछ नहीं यह लक्षर उन्हें को लक्षर लेकर साहब कहते हैं कितने ऐसे ब्राम्हन का लाने वाले हैं जो नो पढ़ते हैं न पढ़ाते हैं और भक्ति, सेवा, नम्रता की बात तो जानते ही नहीं है हाँ लेकिन केवल क्या है? बिबाशादी, श्राद इस सब करवा करके लोगों से दान पाने के लिए सूड फैला करके बैठे हुए है शाहब कर बैठे सूड तान पर आपने बात तो सूड तो होता नहीं है तो कि लोग के वशी भूत रहते हैं यह लोग के कारण मुझ फैला कर बैठे हैं करेंगे हम साथी कर आएंगे ब्या करेंगे हमें इतना दान मिलना चाहिए और साथ में तो बताते हैं कैसे-कैसे क्या-क्या नाटक करते हैं और कैसे-कैसे लोगों को लुड़ते हैं चार अठारह नौ पढ़ी, छो पढ़ी खोया मूल, कवीर मूल जाने बिना जो पंची चंडूल चारवेद, अठारह पुरान, नौ व्याकरन, शह साथ यह सब पढ़ करके अपने मूल को खो दिये मूल आत्मबूद मुनुष्यता विवेक विचार सब पढ़े मुनुष्यता खो गई सब पढ़े आत्मबूद खो गया, सब पढ़े विवेक खो गया तो पढ़ना तो बेकार हुआ फिर सब पढ़े मुनुष्यता को आत्मबूद को खो दिया कभी रुमूल जाने नहीं कि जिवेक पंची चंडू तो आदमी को शुरूप ग्यान नहीं हुआ तो वहाँ चंडूल पक्षी के समान ही है अब चंडूल पक्षी कौन पक्षी है हमको मालूम नहीं है पढ़े गुने पाठक भए समझाया संसार अपना तो समझाय नहीं बृथा गया अवतार पढ़े गुन करके अधनमन करके पढ़ाने वाले हो गये अध्यापक बन गए और संसार को बढ़ने लग गए लैकिन अपना तो समझे नहीं अपना को समझे नहीं शुरूप बोद्धुवा नहीं कौन हूँ, संतार में क्यों आया हूँ, क्या करतब भेह, क्या करना चाहिए, कहां जाओंगा, कुछ समझ नहीं है, मुझ लेना, बेकार चला गया, खाया पिया अगाय के सोया पाउ पसार, भुंदु कुछ जाने नहीं, को हमको संतार, इसी में जीवन चला गया, बिकार ही हुआ, पड़िगुने ब्राम्हन भए, किर्थि भए, संतार, बस तू की तो समझ नहीं, जोखर चंदन भार, बहुत सातरों को पड़ सुन लिए, अध्यनमनन कर लिए, ब्राम्हन बन गए, उदेशक बन गए, कथावाचक बन गए, संतारवर में किर्टी फैल गई कि बड़े अच्छे कथावाज़क है बड़े अच्छे ग्यानी पंडित है बहुत जानकार है किर्टी फैल गई लेकिन वस्तु की तो समझ नहीं जो सार वस्तु है खुद की अपनी वस्तु है अपना आत्मबोध उतकी समझ कुछ नहीं है उससे खाली के खाली रह गए तो तहब कहते हैं इनका पढ़ना लिखना सब कुछ वैसे हुआ जैसे चंदन का बोजह लाद करके कोई गधा घूम रहा हो चंदन बहुत किम्ती बहुत सीतल सुगंधित लेकिन गधा को मालूम ही नहीं है गधा के लिए तके बोजह है गधे पर नमग लादो चीनी लादो उतके लिए बोजह है तो नमग ने मतलब ने चीनी ने मतलब तो चंदन का बोजह लाद लिए गधा भार ढो रहा है उसे तो कुछ मिलने वाला नहीं है ऐते ताहिव कहते हैं बहुत पढ़ लिख लिए, खाली बोजा लाद लिए हैं, एजि शुरुप की समझ नहीं हुई तो पढ़त गुनत रोगी भया, बढ़ा बहुत अभिमान, भीतर ताप जो जगत का घड़ी न पढ़ती सान बहुत पढ़ते लिखते रोगी बन गए, मनों विकार के रोग में डूबे हुए, तमाम प्रकार के विकार, अहंकार का बुखार, अपने परचड़ा लिए और अभिमान बहुत बढ़ गया, भीतर ताप जो जगत का अभीतर समतार का ताप, दुनिया भर कर लोग, तमाम समतारी की इच्छाएं कामनाएं, बिसियों की चाहनाएं, यह ताप, ते मन पिड़ी घड़ी न पढ़ती सान, तक ते एक घड़ी भी शान्ती नहीं पाते है पढ़ने लिखने का अर्थ क्या है? पढ़ने लिखने का अर्थ है, जितना पढ़ते लिखते जाएं, उतनी समझ हमारी सही होती जाएं, वस्तुबोद होता जाएं, समझ होगी वस्तुबोद होगा, तो रोग घटेगा, दवाई खाने का अर्थ क्या है? दवाई खाते गए, रोग बढ़ता गया, तो ऐसी दवा किस काम के? दवा तो वो है कि जितना दवा खाते जाएं, रोग घटा जाएं, ऐसे पढ़ते लिखते गए, विकार घटे जाएं, मन का ताप घटा जाएं, शांती बढ़ती जाएं, शितलता बढ़ती जाएं, त्रिपती बढ़ती जाएं, लेकिन पढ़े लिखे बहुत, विकार जोंकतियों, विकार जोंकतियों कि और बढ़ गया, मद चड़ गया कि हम बड़े सास्र ग्यानी संसार की कामनाएं बढ़ गई अशांति से मन घिर गया ऐसा पढ़ना लिखना तो निरण ठक ही है, समय की बरबादी लेकिन साहब कहते हैं चुकि यह प्रसंग पंडितों का है पोति पत्रधारी उतमें हम अपने को भी जोड़ सकते हैं कि बहुत पढ़ लिख लिए, पढ़ लिकर के हंकार तो कर लिए हम बड़े ज्यानी बन गए लेकिन विकार घटा नहीं मन का ताप दूर हुआ नहीं, अशान्ती दूर हुई नहीं तो यहाँ एक बोजा लाद नहीं तो हुआ पढ़ते गुनते जनम गया, आशा लागी हेत, बोया खेत, बीजे हिकुमती ने गया दुनिर्मल खेत नाना सात्रों को पढ़ते गुनते, उत्तम माना जीवन समाप्त हो गया क्यों आशा लागी हेत, संसारिक विश्यों के आशा जो कित्यों बनी की बनी रह गए अधि हम संसार की कोई कामना लेकर पढ़ते गुनते हैं, संसारिक इच्छा कामना में की पूर्ते के लिए सात्रों का ध्यनवनन करते हैं, तो हमारा पढ़ना लिखना बेकार ही तो गया, जीवन बेकार चला गया कुमति का बीजवो करके शांती चाहें, कुमति का बीजवो करके कल्यान चाहें, शांती का हमिले कल्यान कैसे होगा तो बहुत पढ़ने लिखने के बाद भी संतारी कामनाओं में डूब करके कुमति का कुबुद्धि का बीज बो दिया गया इसे निर्मल खेट ए मनुष जीवन बेकार में चला गया मिला सा कल्यान करने के लिए भासागर तरने के लिए लेकिन हमने कुमति का बीज बो लिया इसलिए ऐसा उत्तम उसर बेकार चला गया चत्राई पोपट पढ़ी पढ़ी तो पिंजर माई फिर पर मोधे और को आपन समझे नाई चत्राई बहुत है बहुत अच्छे बात बनाना जानते है अच्छी बात कहना जानते है लेकिन आपकाते हैं तुम्हार चत्राई तो बेकार है देखो सुग्गा औह भी पढ़ लेता है शिखाद आप पढ़ लिया लेकिन पढ़ करके भी सुग्गा पिंजडे में बन पिर पर मोधे और को पिंजडे में बन सुग्गा पढ़ करके रट करके दुसरों को बताता है और सुयम पिंजड़े में बंद दुसरों को कल्यान की बात बता रहा है अपना पिंजड़े में बंद है तो बताना क्या हुआ सुयम हम विश्या सक्ति में डूबे हुए है तमाम मनोविकारों में पड़े हुए है और चतुरता पुरुवक दुसरों को कल्यान की बात बता रहे हैं उपदेद दे रहे हैं तो हमारा ज्ञान भी सुग्गा का ज्ञान हुआ बस हरिगुन गावे हर सिके हिर्दे कपट नजाए आपन तो समझे नहीं और रही ज्ञान सुनाए खुब प्रसंद होकर की मगन होकर उचल कुद करकी नाज गा कर भगवान का भजन करते हैं हरी का गुन गा रहे हैं लेकिन हिर्दे का कपट दूर नहीं हो रहा है बलकि हिर्दे में कपट और भर लिए कि हम ऐसे खुब अच्छी तरह से बना करके अनिक उबदेश प्रमान दोहा साखी चौपाई बिच बिच में लोगों को सुना सुना करके लोगों को खुष करेंगे तो हमारी कामना और पूरी होती जाएगी लोगों हमें बड़ा मानेंगे खोधी दान तक शिना मिलेगा तो आपको ते हैं इसी चौतराई किस काम की फिर यदि हिर्दे में कपट है तो हरा सहरा का प्रसंद हो करके हरी का गुन गाने से लाब कुछ होने वाला नहीं है आपन तो समझे नहीं स्वयंत अपना समत्ते नहीं है कि मैं किन-किन अगुनों में दोशों में बुरायों में डुबा हुआ हूँ कैसे मेरे अंदर विषय सकती दिहा विमान भरा हुआ है अपने पतन का ग्यान नहीं है पतन से बचने के रास्ता का ज्ञान भी नहीं है लेकिन दूसरों को कल्यान का रास्ता बता रहे है अपना कल्यान कैसे होगा इसका पता नहीं दूसरों को कल्यान का रास्ता बता रहे है तो उसे हमारा लाव क्या होगा पर सिद्धी बढ़ जाएगी लोग अच्छा माल लेंगे तो ताक पते ही चत्राई काम तो नहाएगी ज्यानी ज्याता बहु मिले पंडित कवी अनेक राम रता इंद्री जीता कोटी मध्य एक ज्यानी ज्याता पंडित कवी तो बहुत मिले बहुत आधी मिलते हैं सत्मे मिलते हैं तो इंकी कौन बिशेषता है सात्रों को पढ़ लिए याद कर लिए ज्यानी बन गए और प्रवक्ता बन गए थोड़ा भ्यात कर लिए कभी भी बन गए कभी तभी बनाने लग गए इनको कोई मतलब नहीं है राम रता इंद्री जीता जो राम में रत हो राम में लीन और इंद्री जी हो ऐसा तो कड़ों के बीच कोई एक मिलता है लेकिन महत उसी का है भले कड़ों में एक हो कड़ों क्या सौ कड़ों में एक हो राम में लीन और इंद्री जै बिसेस्ता उसी की है और ऐसा कोई भी हो सकता हूँ राम में लिन्ता और इंद्री जै इसके लिए बहुत पढ़ने लिखने सासर ग्यान के आप सकता नहीं है इसके लिए तो निर्मान होकर के साथ संगत करने की आव सकता है और जो साथ संगत में बातें बताई जाती है उतको जीमन मैतरन करने की आव सकता है कभी हो जाना, पंडित हो जाना, ज्यानी बन जाना ये महत्वका नहीं है अभ्यास ऐसा कोई भी हो सकता है महत्वका है राम में लिन्दा और इंद्री जयी होना कुल मारग छोड़ा नहीं रह माया में मूँ पारस तो परसा नहीं रहा लोह का लो कुल का मारग कुल जाति पांत का अहंकार छोड़ा नहीं रह माया में मूँ और माया मूँ के आसक्ति में पड़ा रहा नकुल का अहिमान छोटा न माया का मूँ छोटा तो साहब कहते हैं सास्र ग्यान का मतलब क्या हुआ लोहा यदि पारस से इस परस नहीं किया तो सोना तो बना नहीं लोहा का लोहा रहा गया इसी प्रकार अजे सच्चे ज्ञानी गुरु नहीं मिले और का ज्ञान जीवन इस परस नहीं हुआ आतरन में नहीं आया तो अज्ञानी का ज्ञानी मुहिक मुहिद बने रह गए अभी मान एक तरफ धरा का धरा रह जाएगा सास्र ज्ञान क्या करेगा पारफ का कौन सा दोस है यदि लोहा की सपरस नहीं होता उसमें तो ऐसे ही सास्र ज्ञान क्या करेगा यदि आतरन नहीं करते हैं तो लोहा का लोहा बने रह जाएगे शन्तार में रगा डगा करके एक दिन बिदा हो जाएगे आतम ततो जाना नहीं, को टिक कथे जो ग्यान, तारे इतिमीर न भागे हैं, जब लग उगे न भान चाहे कोई खड़रों ग्यान का कथन कर ले, उससे शुरुप सिती नहीं हो सकती है शुरुप का ग्यान नहीं हो सकता उससे जैसे चहत, अकास में, कितने भी तारे उग जाएं, अंधेरा उससे दुर नहीं होगा जब एक सुरज उधित हो गया, पुरा संसार प्रकाशित हो गया करणों सुरज से, करणों तारे से अंधकार दुर नहीं होता, एक सुरज काफी है अईचे ये सुरूप ग्यान हो गया, बस सारा काम बन गया और सुरूप ग्यान का भाव में, चहे जितना पढ़ लें, चहे जितने सासरों को याद कर लें, उससे भादा नहीं हो सकता है सुरूप ग्यान का महत्व है निंदा को अंग निंदक एकह मत मिले, पापी मिले हजार एक निंदक के शीष्ट पर लाख पाप का भार दुसरे प्रकार के दे पाप करने वाले शाहे हजारों मिले, चलेगा लेकिन दुसरे एक निंदा करने वाले एक भी नहीं मिलना शाहिए क्योंकि एक निंदक के सीर पर लाखों पाप का भुझा लदा रहता है कोई व्यक्ति हमारे सामने आया और दुसरे एक निंदा करने लगा और निंदा में हम रफने लिने लग गए तो इस समझ ले जो व्यक्ति आज हमारे सामने दुसरे एक निंदा कर रहा है वही व्यक्ति कुछ दुसरे सामने हमारे निंदा करेगा उतका सभाव ही है निंदा करना साहब कहते हैं कि अन्य पापों की अपिक्षा दूसरे एक निंदा करना भयंकर पाप इसका मतलब यहां यह नहीं है कि जो अन्य पाप जो लोग करते हैं चोरी हिंता हत्या बेविशार साहब उसको ठीक कर रहे हैं पाप तो पाप है किसी प्रकार पाप हो गलत है लेकिन पर निंदा का पाप और भयंकर ग्यानी से ग्यानी है सज्जन, संद, सदाचारी, निर्मल जीवन पिर उसकी बुराई कर कर के दूसरों के मन में उसके लिए घ्रिना भर दिये भैंकर पाप अब ऐसा हुआ है सब समय आगे भी ऐसा होगा निर्मल से निर्मल संद उनकी बुराई करने आगा और उसकी बुराई कर कर के दूसरे लोगों के मन में उसके प्रती द्वेश के भावना भर दे निंदक अपना तो नरक में है ही दूसरों के भी नरक में ले गए इसलिए आप करते हैं निंदक के सीर पर तो लाखों पाप का भार रहता है निंदक से सदे दूर रहना चाहिए अगली साखी तो और कठोर है निंदक से कुट्टा भला हटकर माडे रार कुट्टे से क्रोधी बुरा गुरु दिलावे गार निंदक से कुट्टा अच्छा होता है कुट्टा कम से कम दूर रहकर तो भूगता है निंदक तो पास में रहकर के कान में ही भूगने के काम करता है कुट्टे समसाधार रहते हैं और दूसरे निंदक करने वाली की बात हमें बड़ी अच्छी लगती है हमारे कान में जहर भरता चला जा रहा है हम इसका पता नहीं चलता है, आग दिन पूरा का पूरा फिर जहर हमारे अंदर भर जाता है, इसले निंदा करने वाले से कुत्ता अच्छा है, कुत्ता से क्रोधी बुरा, गुरु दिलावेरा, कुत्ते से भी क्रोधी निंदक बुरा होता है, जो गुरु को भी गाली दिलव आता है, हमारे मन में कामना है, गुरु हमारी बात माने, हमें ऐसे यह करें, और जब हमारी कामना पूरी नहीं होती है, तो हम गुरु तो ही काते हैं, कि गुरु जी ऐसे हैं, गुरु जी ऐसे हैं, निंदक तो है नाक बिन, सोहे नक्टों माई साधू जन गुरु भक्त जो तिन में सोहे नाई निंदक, दुसरे एक निंदा करने वाला बिना नाक का है नक्टों की बीश में वो सुभा पाता है जो साधू संत है उनकी बीश में वो सुभा नहीं पाता नक्टा यहां रहत है निरलज निंदक निरलज होता है उसे दुसरे की बुराई करने में सोयम तो तमाम दोस दुर्गुनों में घिरा हुआ है लेकिन दुसरे की बुराई करने में आनंद आता है उसको तो आपको थे हैं निंदक नाक के बिना है अच्छाई वो सुंगी नहीं सकता कभी जो ऐसे निरलज लोग होते हैं उनके बीश में ही हो सुभा पाता है उसकी बिशुकी बढ़ाई होती है साधू जन है गुरु भक्ता है उनके बीश में निंदक सुभा नहीं पाता उसकी बीश में निंदक को गुंजाइश नहीं होती है निंदक तो है नाक बिन निजदिन विश्ठा खाए गुंजाड़े और गुंगहे तिसका यही सुभाव दूसरों के निंदा करने वाला व्यक्ति बिना नाक का है यसे सुवर राद दिन के वल विश्ठा खोजता रहता है और विश्ठा खाता है ऐसे ही निंदक दूसरे आदमी में दोस खोज खोज करके वे दूसरे के दोस रुपी विश्ठा को खाता रहता है और विश्ठा सामने परुस्ता रहता है गुंजाड़े और गुंगहे तिसका यह सुभाव वा तो सद्गुनों को छोड़ करके दुर्गुन को ही ग्रहन करता है उसका वही शभाव है उते सद्गुन अच्छा नहीं लगता दुर्गुन अच्छा लगता है सद्गुनों की चर्चा करें तब निंदध थोड़े कहा जाएगा दुनिया में लोग यदि दुसरे सद्गुनों की चर्चा करने लग जाएं दुसरों के सामने तो दुनिया सुरक बन जाए लेकिन जैसे सुवर के सामने एक तरफ मिठाई रग दो एक तरफ बिष्ठा रग दो और सुवर को छुड़ दे दो कि तुम्हें जो खाना तो खागा तो सुवर मिठाई खाएगा क्या ओ कहे रहे मिठाई कहे लिए बेकार की चीज उते तो बिष्ठा ही पसंद आएगा साहा कोते हैं ऐसे ही निंदक सुवर के समान है उते दुसरे के सद्गुन अच्छे नहीं लगते दुर्गुन ही वो खोजता रहता है वो तो निजधिन विष्ठा खाएगा खोज खोज करके दुसरों के दुर्गुन विष्ठा को खाता रहता है उती चर्चा करता है पर उस भाव उसका वही है निंदक नेरे राखिए आंगन कुटी छवाए बिन पानी साबून बिना निर्मल करेश तुभाए निंदक को अपने आंगन में कुटी छवा करके सामने ही रखो क्योंकि बिना पानी और बिना साबून के हमारी सभाव को साफ करने वाला है अब प्रस्न हो सकता है अभी तो साहब कह रहे हैं कि निंदक बिना नाक कशुवर है निंदक के सीर पर हजारों पापों का भार है निंदक कुट्टा से भी बुरा है फिर अभी कह रहे हैं साहब निंदक को अपने आंगन में कुटी छवा करके रखो दोनों तो बिरोध है तो जब कहा जाता है साहब कहते हैं कि निंदक के सीर पर लाखों पाप का भार है निंदक कुत्ता से भी बुरा है निंदक तो बिनानाग के शुवर है तो वो कुन के लिए है दूसरे एक निंदक करने वाला के लिए तुम्हारी जो निंदा कर रहा हो उत निंदा को अपने पात में रखो पर निंदा को तो दूर रहो लेकिन हमारी जो निंदा कर रहा हो तुम्हारी जो निंदा कर रहा हो उसको आंगन में कुड़ी छबा करके रखो निंदा कर करके बिना पानी और साबुन के तुम्हें साधान करकर के तुम्हारे दोस्टों को वो दूर करते तुम्हें तुम्हारे दोस्ट को निकानने वो सहाया को होगा निंदक दूर न कीजिये कीजे आदर मान निरमल तनमन सब करें बके आने ही आन अपनी कोई निंदा करता हो तो उसका तो सतखार करो आधर्मान, आभगत करो क्योंकि वहन तुम्हारे बारे में कुछ का-कुछ कह कह करके तुम्हें ब्राइइ खोज, खोज करके तुम्हारे तनमन को निरमल करने का काम करता रहेगा लेकिन इसके लिए सरंसक्ती होगी तब होगी नहीं तो फिर अपनी निंदा सुन सुन करके तो आदमी को प्राय क्रोध ही होता है मन दुखी ही होता है और जितना हम दुखी होते हैं किसी ने हमारी निंदा की और जितना हम दुखी होए उतना निंदा सफल हुआ और दुखी नहीं हुए निंदा सुन कर चिड़े नहीं निंदा असफल हो गया ओ मर जाएगा सब्सक्राइब दूसरे की निंदा ना करें लेकिन कोई अपनी निंदा कर रहा हो तो उसको आदर मान दो सब्सक्राइब करते हो कि तुम्हारे तन मन को वह निर्मल करने वाला है तुम्हारे बारे में कुछ कह कह करके निंदक मेरा जनी मरो जीवो आद जुगाद कभीर सद्गुरु पाईए निंदक के परसाद कभीर सब्सक्राइब करते हैं यह भाई मेरा निंदत, तुम मरना मत, तुम तो जुगों जुगों तक जीते रहो, अजर अमर हो जाओ, क्योंकि तुम्हारी कृपा से, मुझे सच्चा सद्गुरु मिल गया, सुरू बोध मिल गया, मैं तो अपनी साधना में सफल हो गया, तुमने मेरी निंदा करकर के मुझे सद्गुरु मिल गया, सद्गुरु द्वारा सच्चा बोध मिल हो गया, जीवन किर्दार्स हो गया, इसलिए तुम मरना मत, तुम जुगों जुगों तक जीते रहना, कबिर निंदक मरी गया, अब क्या कहिए जाए, ऐसा कोई नाम मिला, बिड़ा ले उठाए, कबिर ताथ दुखी हो करगे कहते हैं, मेरी जो निंदा करने वाले विक्ती था, वो मर गया, अब मैं क्या करूँ, ऐसा कोई मुझे नहें मिलता है, जो फिर मेरी निंदा करने का बीड़ा उठा ले, और मेरे साथ बना रहे, मेरी निंदा करता रहे, एक साधक जो जिन्हों अपने आपको पूरी तरह से साथ लिया, सुबस कर लिया, उनके मुझ से ही ये बात निकल सकती है, जितने हम में बुराई होगी, जितने हम भीतर से कमजोर होंगे, उतनी निंदा सुन सुन करके, हम दुखी होंगे, और निंदा को अपना सत्रु मान करके, सत्रुता का उनसे बिवहार करेंगे, लेकिन जिसमें अंदर बहार के जितनी डिड़ता होगी, जिन्होंने अपने आपको भीतर बहार से पूरा साफ ठोस कर लिया है, जिनकी जीवन में कोई बुराई रह नहीं गई, निंदा सुन करके, निंदा करने वाले के लिए उसके मुझ से आथिरवाद निकले गा, भाई, तु मेरा हिच जिन्तक है, मुझे साधान कर रहा है, तो जाहता आप करते हैं कि कभीर निंदक मर गया, अब क्या करिये जाए, कभीर निंदक मर गया, अब मैं क्या करूं, कहां जाओं, ऐसा कोई नहीं मिल रहा है, कि जो मेरी निंदा करने का बिड़ा उठा ले, और मुझे साधान करता रहा है, सातों सागर मैं फिरा, जंबु दीप दे पीट, परिनिंदा ना ही करे, सो कुई बिरला दीट, सातों सागर, जंबु दीप, जंबु दीप भारत, चाकवत जंबु दीप से पीट ले करके, मैं साधों सागर मिल अर्थात, पूरे पृत्थी पर मैं घुम घुम करके देख लिया, एक जगा की बात नहीं है, जो दुसरे एक निंदा नहीं करता हो, ऐसा कोई बिरला ही दिखाई पड़ आदमी तो आदमी सब को सभाव एक जैसा है, कम ज्यादा अंतर हो सकता है, दुनिया में कहीं चले जाएं, कामी, कुरुधी, लुभी, मुही, रागी, द्वेशी, इर्शालू, लडाई जगडा करने वाले, बैर बिरोद करने वाले, इनकी कमी नहीं है, इनकी कमी नहीं है, दुनिया में कहीं चले जाएं, दया, शमा, सत्य, धिर, विविग, विचार, सैयम, साधना, ज्यान, वेराग के पत पर चलने वाले, दुसरों के प्रसंता करने वाले, सद्गुनी, सदाचारी, सद्गुन गराही, इभी मिलेंगे, लेकिन ऐसे लोगों के संख्या बहुत कम होती है, दुसरों के बुड़ाई करने वाले लोग ज्यादा होते हैं, उती पर साहब कहते हैं, कि मैं दुनिया भर में घुम कर देख लिया, कि दुसरों के निंदा जो नहीं करता, ऐसा कोई बिरला बिरला ही होता, और वो धन्या है, जो ऐसा नहीं करता, दोश पर आया दे साइब कहते हैं दूसरे का दोस देख करके तुम हस्ते हस्ते चल रहे हो देखो अमुक में ये दोसे, अमुक में ये दोसे, अमुक में ये दोसे है बड़े खुश हो रहे हो तुम और हस्षित हो करके लोगों के सामने उनकी बुराई कर रहे है तुम अच्छे मानते थे ना, सद्जन मानते थे साधू महानते थे, महानतवा मानते थे, उसमें दिए यह बुराई है. देकिन साहब कहते हैं अपने चितना आवे जिनको आदि अपने भीतर रहे बुराईयों कि तरह धान नहीं जाता जिन बुराईयों का आदि अंत ही नहीं है अपार बुराईया है यदि हम अपनी बुराईयों को देखने लग जाएं तो देख करके उनको दूर करने के काम करने लग जाएं। तो दुसरे के दोच देखने के लिए हमारे पात फुर्सत नहीं होगी, समय नहीं होगा। बेड़ा पार हो जाएगा। लेकिन हम यह मानते हैं। हम तो सीर से पैर तक सद्गुन ce ऑन भय भरे हुए है। एकदम ठोस हो चुकें है और हमारे सामने आएआणा ज़ल्यकति है, बार अभले सीर से पैर तक दुर्घुनों से ही भरे हुए हैं। उतमें छोटा फी सद्गुन प्रवे directement कर सके। इतनी जगा नहीं है। इसलिए हैं दूसरे के दोस्तों को देख करके खुश होते हैं और उसकी चर्चा करते रहते हैं लेकिन हकीकत क्या है हम सुयम सिर्थे पैर तक दोसों से लिप्टे हुए हैं और उसका हमें ख्याल ही नहीं है तिनका कभून निंद ये पाउ तले जो होए कभून उडी आखो पर पिर घनएरी होए सब्चित कहते हैं कुछ घास का छोटा सा तिनका तुमहारे पैर के निचे पढ़ा हुआ हो तो भी इसकी निस्दा मत करो उसके अभेना मत करो उसे तुछ मत कहो समय का चक्कर कब कैसा चले क्या पता हो सकता है वही तिन का जो तभी तुम्हारे पैर की नीचे दबा हुआ है तुम हाथे हटो हवा चले उड़ करके तुम्हारी आख में घुश जाए और भेंकर पिड़ा तुम्हें देने लग जाए अर्थ है कि किसी भी आदमी को दुर्गुनी मान कर कि उसकी निंदा मत करो कब उससे कैसे क्या पाला पढ़ जाए क्या पता है और अपने जीवन में कैसी ती आ जाए कब हम परलोभन में पढ़ जाए कब वास्नक परवा में पढ़ जाए और प्रोभन वास्नक परवा में पढ़ कर जाए कब कैसा गलत काम कर कर संसार भर में निंदा के स्वयम पात्र बन जाए क्या पता है दुसरे एक हम कहते है उन्हों ऐसी गलती कर लिए उन्हों ऐसी गलती कर लिए उसके निंदा करने ठीक है, उन्होंने गलती कर लिए, कर लिए, निंदा करने का जोड़ अपनी गलती परणाम, वो खुद भोगे जाए, तो उसकी हसी करने की क्या आवा सकता है, स्रम के लिए देखो, कि तुमारी जिवन में कब कैसी घटना घट जाए, इतले किसी की निंदा मत करो, कि अभिना मत करो, साधान होकर के अपना काम करते चलो,